नमस्कार दोस्तों, आप सबका फिर से स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे C L T versus B D M के बीच जो मैच है उसके बारे में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे मैच के डिटेल्स के बारे में, पिच रिपोर्ट के बारे में, कुछ और भी फैक्ट आपको बताऊंगा इस मैच के बारे में, और साथ ही साथ दोनों टीमों की प्रोबेबल इलेवन भी आपको दिखाऊंगा, और एंड में मैं आपको कुछ प्लेयरों के स्टैट्स दिखाऊंगा जिससे आप अपनी खुद की एक विनिंग टीम बना सकते हैं, चाहे वो ड्रीम इलेवन का ऐप हो, कोई दूसरा ऐप हो, आप अपनी खुद की एक विनिंग टीम बना सकते हैं। और आखिर में ऑफकोर्स मैं आपको तीन ड्रीम इलेवन की टीम्स भी दिखाऊंगा जिससे कि आपको अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है या फिर आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग ज़रूर जीत सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है या मेरे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें ताकि ऐसे ही नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहे। अब बात करते हैं मैच की डिटेल्स के बारे में। तो सबसे पहले सीरीज़ का नाम है Assam premier club T twenty championship, यानी ये कुल मिला के टी ट्वेंटी मैच है। और ये इस मतलब ये मैच इस सीरीज़ का फर्स्ट सेमीफाइनल है और मैच है C L T versus B D M. Of course आपको पहले भी बता चुका हूँ। मैच के टाइम और डेट अगर टाइम देख लेते हैं तो 23 मार्च यानी कल सुबह 9 बजे ये मैच शुरू होने वाला है। ऑफकोर्स अगर आप में से किसी को ये मैच लाइव देखना है तो आप ज़रूर देख सकते हैं फ़ैन कोड के ऐप पर। अगर वेन्यू की अगर बात कर ली जाए तो अम्बेगांव क्रिकेट ग्राउंड गुवाहाटी है। जी हाँ दोस्तों, अब कुछ आ, मतलब जानकारी दे दे देता हूँ दोनों टीमों के बारे में। इस टूर्नामेंट में अभी तक का सफ़र अगर देखा जाए तो सीएलटी का काफ़ी ज़बरदस्त रहा है। इन्होंने अपने पांच मुकाबले जीतकर अंक तालिका में मतलब पॉइंट्स टेबल्स में नंबर वन का हासिल नंबर वन का जो पोजीशन हासिल किया है ग्रुप ए का। वही अगर बात करें तो बीडीएम का परफॉर्मेंस इतना अच्छा नहीं रहा है, लेकिन फिर भी वो सेमीफाइनल तक पहुंच पहुंच चुके हैं, तो टीम काफ़ी अच्छी है। बीडीएम ने पांच मैचेस में तीन मुकाबले जीतकर अंक तालिका में छः अंकों के साथ ग्रुप बी में तीसरे नंबर पर ये टीम आई है। तो यहाँ पे ऑफकोर्स इस अगर देखा जाए तो सीएलटी का पलड़ा यहाँ पे भारी हो सकता है। अब बात करते हैं पिच रिपोर्ट की और कुछ और फैक्ट मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगा। तो यह पिच बल्लेबाजी और गेंदबाजी दोनों के लिए संतुलित लग रही है। इस पिच पर टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला ज़्यादा अच्छा साबित होगा, क्योंकि जैसे कि आप देख पा रहे हैं पहली पारी का औसत स्कोर अगर देखा जाए तो एक संतुलित पिच है जिस पर औसत स्कोर है 138 का। टी ट्वेंटी के हिसाब से थोड़ा कम है, लेकिन यहाँ पे इतना एक औसतन स्कोर है दोस्तों।
और अगर आगे भी आपको अगर डीप में समझाऊँ तो दूसरी पारी में बल्लेबाजी करना थोड़ा मुश्किल नज़र आता है। लक्ष्य का पीछा करते हुए यहाँ पर सिर्फ 40 परसेंट मैचेस जीते गए, यानी जिन्होंने इस पिच पर पीछा कर किया है वो काफ़ी हद तक मैच हारते हैं। अब बात करते हैं दोनों टीमों की प्रोबेबल इलेवन की। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं सीएलटी की प्रोबेबल इलेवन की, तो वो कुछ इस तरह से रह सकते हैं। अरुण दास, कृष्णा दास, पल्लव कुमार दास, विशाल साहा, संदीप पॉल, मानस गोगोई, रंजन विकास दास, पराग बर्मन, प्रीतिश राय, गौरव तालुकादार, संजीव पाठक। तो इस तरह से रहेगी सीएलटी की प्रोबेबल इलेवन, प्रेडिक्टेड या फिर प्लेइंग इलेवन आप इसे कह सकते हैं। अब बात करते हैं बीडीएम की प्रोबेबल इलेवन किस तरह से रहेगी या प्रोबेबल इलेवन किस तरह से रहेगी, तो वो कुछ इस तरह से रह सकते हैं। रजाउद्दीन अहमद कप्तान है, सिद्धार्थ शर्मा, दीप्तेश शाह, के सेकिया, वसीम अहमद, हीरोक ज्योति डेका, गौरव सेकिया, रवि छेत्री, अनुर अनुराग तालुकादार, विकेट कीपर है सुमंत झा और रोशन बसफोर। तो इस तरह से रहेगी ये बीडीएम की प्रोबेबल इलेवन, प्रेडिक्टेड इलेवन या फिर प्लेइंग इलेवन। अब मैं कुछ प्लेयरों के स्टैट्स आपको जैसे कि पहले ही बता चुका हूँ, बताने वाला हूँ, जिससे कि आपको अपनी खुद की एक विनिंग टीम बनाने में आसानी हो जाएगी, चाहे वो ड्रीम इलेवन का ऐप हो या फिर कोई दूसरा ऐप हो। तो इसे हम हॉट पिक्स या टॉप पिक्स कहने वाले हैं। तो सबसे पहले हमारा हॉट पिक्स या टॉप पिक्स देख सकते हैं, दीप्तेश शाह है। यह बीडीएम टीम के बेहतरीन सलामी बल्लेबाज है। जी हाँ दोस्तों, सलामी बल्लेबाज यानी ओपनर है। इन्होंने अपने पिछले मैच में पंद्रह गेंदों में चार चौकों और एक छक्के की मदद से सत्ताईस रन बनाए थे। छोटी मगर अच्छी पारी खेली थी। इस चैंपियनशिप में अभी तक दो अर्धशतक कर चुके हैं, साथ ही साथ अपनी टीम के लिए चार विकेट भी हासिल कर चुके हैं। यानी काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस बल्ले से तो रहा ही है, लेकिन साथ साथ ज़रूरत पड़ने पर गेंदबाजी भी ये कर लेते हैं। अगले जो हमारे हॉट पिक्स है दोस्तों, रजाउद्दीन अहमद है। यह बीडीएम टीम के ऑलराउंडर है के साथ साथ कप्तान भी है। इन्होंने अभी तक इस चैंपियनशिप में शानदार परफॉर्मेंस किया है। इन्होंने 19 रन के साथ साथ एक विकेट भी हासिल किया था पिछले मैच में। अगर बात करें अगले हॉट पिक्स की तो रवि छेत्री है, बीडीएम के शानदार गेंदबाज है दोस्तों, और इस चैंपियनशिप में अभी तक इनका परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा रहा है। यह इस चैंपियनशिप के अभी तक अपनी टीम के लिए 11 विकेट हासिल कर चुके हैं, जो कि काफ़ी ज़बरदस्त माना जा सकता है। तो इसीलिए इनको भी अपनी टीम में लेना काफ़ी ज़रूरी है, ज़रूरी रहेगा। अगले जो हॉट पिक्स है दोस्तों, पल्लव कुमार दास है। सीएलटी टीम के सबसे ज़बरदस्त बल्लेबाजों में से एक है। इस टूर्नामेंट में इन्होंने अभी तक एक शतक और एक अर्धशतक भी लगा चुके हैं ये, तो इसीलिए ये भी काफ़ी खतरनाक बल्लेबाज है, तो इनको भी लेना ज़रूरी है।
अगले जो हमारे हॉट पिक्स है दोस्तों, प्रतीश राय, यह CLT टीम के सफलतम गेंदबाज है। जी हाँ दोस्तों, इन्होंने अपने पिछले चार विकेट हासिल किए थे। इस टूर्नामेंट में यह अभी तक दस विकेट हासिल कर चुके हैं। पिछले मैच में ही उन उसमें उनके चार विकेट थे। तो ये भी काफ़ी खतरनाक गेंदबाज है, तो इनको भी आप अपने टीम में ज़रूर रख सकते हैं। अगले जो हॉट पिक्स है कृष्णा दास है। इस टूर्नामेंट में इनका भी काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस रहा है, संतोषजनक परफॉर्मेंस कहूँगा, काफ़ी अच्छा नहीं कहूँगा। इन्होंने पिछले मैच में छः रन देकर एक विकेट हासिल किया था, तो अभी तक इस टूर्नामेंट में वो पाँच विकेट ले पाए हैं। तो इनके साथ आप मतलब एक हाथ टीम में ले सकते हैं, एक हाथ टीम में ड्रॉप कर सकते हैं, ऐसा कर सकते हैं। तो ये थे कुछ हॉट पिक्स। अब चलते सीधे ड्रीम इलेवन के ऐप पे और देख लेते तीन ड्रीम इलेवन की विनिंग टिप्स, जिससे कि आपको अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है या फिर आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग जीत सकते हैं। तो सबसे पहले तो मैं मैच को हाईलाइट करके दिखा देता हूँ। ये मैच है दोस्तों जिसके बारे में अभी मैं आपसे बात कर रहा हूँ, CLT VS BDM। तो इस पर आपको क्लिक कर लेनी है। अगर आपने अब तक टीम नहीं बनाई तो क्रिएट टीम पर क्लिक कीजिएगा, लेकिन मैं ऑलरेडी तीन टीम यहाँ पे बना के रख चुका हूँ, जिसे एक एक करके मैं आपको एडिट करके दिखाता जाऊँगा किस किस को लेना है, किसको नहीं लेना है, आखिर में कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे बना सकते हैं। तो चलिए my team पर क्लिक कर लेते हैं सबसे पहले तो, और पहली टीम को मैं आपको एडिट एडिट करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे हम आ चुके हैं कीपिंग पे। कीपिंग में हमारे पास दो बेस्ट ऑप्शन है, एस पॉल और ए तालुकादार। तो इसके अलावा ज़्यादा कुछ और है नहीं हमारे पास, लेकिन पहले टीम में मैं एक ही के साथ जाऊँगा, ए तालुकादार, ताकि मेरे पास ज़्यादा ऑप्शन बन सके ऑलराउंडर या फिर कहीं और और पे। तो इसके बाद आप बैटिंग की बात करें तो तीन ही बल्लेबाज ऑफकोर्स मैंने यहाँ पे लिए, पी दास, डी शाह और एम गोगोई। तो यहाँ पे हमने काफ़ी मतलब प्लेयरों के स्टैट्स देखे हुए हैं, तो ये काफ़ी अच्छे बल्लेबाज है तीनों, ज़रूर आप इनको तीन टीम में शामिल कर सकते हैं, ज़रूर आप इनके साथ जा सकते हैं, इन पर भरोसा कर सकते हैं। अब चलते हैं ऑलराउंडर पर। तो ऑलराउंडर में देख सकते हैं दोस्तों, चार ऑलराउंडर मैं इस टीम में ज़रूर लूँगा। अगली टीम में मैं चार ऑलराउंडर के साथ नहीं जाऊँगा दोनों टीमों में। आर अहमद, के दास, आर छेत्री, ये तो कंपल्शन मतलब है दोस्तों, और आर विकास दास, इस तरह से चार ऑलराउंडर मैंने इस टीम में शामिल कर लिए। तो ये चारों के चारों बेस्ट ऑलराउंडर है और अभी तक अच्छा परफॉर्मेंस भी इन्होंने किया है। तो ज़रूरी है एक मैच में कम से कम आप ज़रूर चार ऑलराउंडर के साथ जाइएगा, इन्हीं चार ऑलराउंडर के साथ। अगर गेंदबाजी की बात करें तो तीन ही गेंदबाज ले पाऊंगा, क्योंकि ऑलरेडी मैं चार ऑलराउंडर्स ले चुका हूँ, तो हमारे पास ऑप्शन में तीन ही गेंदबाज बचे। तो पी राय को लिया है, ए दास को लिया है और पी बर्मन को इस टीम में शामिल, बर्मन को इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। इसके अलावा भी गेंदबाजी में और भी ऑप्शन है हमारे पास, लेकिन अभी फ़िलहाल मैं इस टीम में इन्हीं तीन को लूँगा। अगले टीम में हम ज़रूर कुछ चेंजेस करेंगे। कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं, देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन। तो यहाँ पे कैप्टन डी शाह को बनाया और आर छेत्री को वाइस कैप्टन बनाया। तो आप अगर देखेंगे तो ज़्यादा परसेंटेज are Chhetri को बनाया, लेकिन डी शाह को मैं बना रहा हूँ। टीम प्रीव्यू करते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ए तालुकादार के साथ जा रहा हूँ मैं कीपिंग में, इसके अलावा किसी और कीपर को नहीं लूँगा। बैटिंग की अगर बात करें तो पी दास है, एम गोगई को लिया है, डी शाह को लिया है। तो इस तरह से तीन बल्लेबाज मैंने इस टीम में शामिल कर लिए। अगर ऑलराउंडर में बात करें तो इस बार सबसे ज़्यादा ऑलराउंडर रहने वाले मेरे पास चार ऑलराउंडर, इस क्योंकि आ, मैं अगले दोनों टीमों में हो सकता है ना लूँ चार ऑलराउंडर, तो वो चार allrounder A R Ahmed, K Das, R Chhetri और आर विकास दास। गेंदबाजी की बात करें तो ए दास है, पी राय है और पी बर्मन को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया है। तो इस तरह से ये सबसे बेस्ट टीम बनी है दोस्तों, काफ़ी बढ़िया टीम है। कप्तान और वाइस कैप्टन की बात करें तो इनको काफ़ी ज़्यादा लो परसेंटेज मिले हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाने में, लेकिन सरप्राइजिंगली बात यह है कि आर छेत्री को लोगों ने कप्तान ज़्यादा बनाया है और डी शाह को कप्तान कम बनाया है। लेकिन अगर देखा जाए तो डी शाह का परफॉर्मेंस are Chhetri से थोड़ा ज़्यादा बेटर है और कंसिस्टेंसली है, कंसिस्टेंसी काफ़ी अच्छी रही है इनकी, तो इसीलिए मैं इनके साथ कप्तानी के लिए जा रहा हूँ और आर छेत्री के साथ वाइस कैप्टन के लिए जा रहा हूँ। इन्होंने एक दो मैचेस में काफ़ी ज़्यादा पॉइंट दिए दोस्तों, लेकिन बाकी मैचेस में इनका परफॉर्मेंस थोड़ा ठीक ठाक है, मतलब ख़राब नहीं कहूँगा मैं, ठीक ठाक परफॉर्मेंस है। तो हो तो इसीलिए मैंने ऐसा इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाया है। हाँ, अगली टीमों में मैं ज़रूर आर छेत्री को भी कैप्टन बनाने की कोशिश करूँगा। तो कुल मिला के काफ़ी अच्छी टीम बन चुके हैं। ज़रूर आप इसे ग्रैंड लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। दोनों लीग लीग के लिए ये टीम काफ़ी बेहतर बनी है और कोई रिस्की प्लेयर इस टीम में शामिल नहीं है जिससे कि आपको कोई नुकसान हो सके। तो इसीलिए इस टीम को आप अगर ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग के लिए लगाएंगे तो आपको ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है। हाँ, लेकिन अगर आप स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ करना चाहें तो हंड्रेड परसेंट यूज़ कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। फिर भी अगर ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा यूज़ करेंगे तो आपको ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है, या फिर आप ग्रैंड लीग जीते या फिर अच्छे खासे अर्निंग कर सकते हैं। तो अब चलते हैं दूसरी टीम पर, उसको भी एडिट करके देख लेते हैं। तो ऑफकोर्स यहाँ पे चेंजेस रहेंगे मेरे पास, क्योंकि मैं हर एक टीम में कुछ ना कुछ चेंजेस करता हूँ ताकि आपको ग्रैंड लीग जीतने का मौका मिल सके। तो ऑफकोर्स यहाँ पे शुरुआत में ही मैंने ए तालुकादार की जगह पे एस पॉल को कीपिंग में ले लिया है, इसके अलावा और कीपर नहीं दे रहा हूँ। बैटिंग की बात करें तो फिर से तीन ही बल्लेबाज है मेरे पास, पी दास, डी शाह। तीसरे जो गेंदबाज बल्लेबाज है दोस्तों यहाँ पे चेंज कर लिया है, के साइकिया को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया है। इनको पिछले टीम में नहीं ले पाया था, लेकिन परफॉर्मेंस इनका भी अच्छा रहा है, तो एक टीम में आप इनको भी ट्राई कर सकते हैं। चलिए ऑलराउंडर्स की बात करें तो अगर ऑलराउंडर्स में मैंने पहले ही बताया था तीन ही ऑलराउंडर लूँगा, तो आर अहमद, के दास और आर छेत्री, इन तीनों में से किसी एक को भी ड्रॉप करना थोड़ा रिस्की साबित हो सकता है, तो इसीलिए अभी फ़िलहाल तो मैं इस टीम में इन तीनों को ले लूँगा। हो अगले टीमों में अगली जो मैं आखिरी टीम रहेगी उसमें और, और कोई चेंजेस हम कर सकते हैं। तो फिर से कहूँ आर अहमद, के दास और आर छेत्री, इस तरह से तीन ऑलराउंडर मैंने यहाँ पे लिए हैं। गेंदबाजी में ऑफकोर्स मैंने इस बार चार गेंदबाजों को लिया है, पिछले टीम में चार ऑलराउंडर थे। ए दास को लिया है, पी बर्मन को लिया है, उसके बाद आर बासफोर को इस टीम में शामिल कर लिया। हाँ, इनके पॉइंट पर मत जाइए दोस्तों, प्लेयर काफ़ी अच्छे, एक हाथ टीम में ज़रूर रखिएगा, आपके ट्रंप कार्ड साबित हो सकते हैं। उसके बाद एस समर्श को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया है, ये भी अच्छा खासा परफॉर्मेंस कर रहे हैं, तो ज़रूर आप इनको भी अपनी टीम में शामिल रखिएगा और इनको ड्रॉप मत कीजिएगा, एक टीम में कम से कम ज़रूर इनको लीजिएगा। तो कुल मिला के ये टीम भी काफ़ी अच्छी और संतुलित बन चुकी है। कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं और देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन किससे बना सकते हैं। तो जैसे कि मैंने पहले ही बताया था आर छेत्री को कहीं ना कहीं कप्तान ज़रूर बनाऊंगा, तो इस टीम का आर छेत्री को मैंने कैप्टन बना लिया ताकि ये भी अच्छा परफॉर्मेंस करे तो आपको फ़ायदा ज़रूर हो। इसके अलावा पी दास को मैं इस टीम का वाइस कैप्टन बना रहा हूँ, इनका भी परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया रहा है। टीम प्रीव्यू कर लेते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं मेरे पास कीपिंग में एस पॉल है, इसके अलावा किसी और कीपर के साथ मैं अभी नहीं जाऊँगा। उसके बाद मेरे पास पी दास, के सैकिया, डी शाह, इस तरह से तीन अच्छे खासे बल्लेबाजों को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया है जो कि अच्छी बैटिंग कर सकते हैं और अभी तक परफॉर्मेंस भी अच्छा रहा है। ऑलराउंडर्स की बात करें तो आर अहमद है, के दास है और आर छेत्री है। इसके अलावा अगर बात करें तो पिछले टीम में चार ऑलराउंडर थे, लेकिन इस बार तीन ही लिए, जिसकी वजह से मेरे पास एक ऑप्शन बढ़ गया है गेंदबाजी में। ए दास, आर बासफोर, पी बर्मन और एस समर्श, इस तरह से चार अच्छे खासे गेंदबाज मैंने इस टीम में शामिल कर लिए जो कि अच्छे खासे विकेटें निकाल के आपको अच्छे खासे पॉइंट लेके देने वाले हैं, जिससे आपको काफ़ी फ़ायदा होगा। या तो आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं या फिर अच्छे खासे अर्निंग ग्रैंड लीग में ज़रूर कर सकते हैं। अब बात करते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन के, तो जैसे कि आर छेत्री को मैंने पिछले टीम में कैप्टन नहीं बनाया था, हाँ, लेकिन इनका परफॉर्मेंस वाकई फिर से बेस्ट रहता है तो हमें नुकसान ना हो, इसलिए मैंने इस टीम में उनको कैप्टन बना लिया है और पी दास के साथ वाइस कैप्टन के लिए जा रहा हूँ, जो कि काफ़ी बढ़िया प्लेयर है और इनका भी परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा रहा है। तो इसीलिए इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाएंगे तो काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। या तो आप इनके वजह से ग्रैंड लीग भी जीत सकते हैं या फिर अच्छी खासी अर्निंग तो ज़रूर कर सकते हैं। तो इसीलिए मैंने यहाँ पे इन सभी को दिया है। तो कुल मिला के ये टीम भी काफ़ी बढ़िया बन चुकी है। ऑफकोर्स फिर से कहूँगा इस टीम को भी आप ग्रैंड लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, दोनों के लिए ये टीम काफ़ी बढ़िया रही है रहेगी। तो आप अपने हिसाब से इस टीम को यूज़ कर सकते हैं। फिर से मेरी सलाह ज़रूर रहेगी ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए भी ज़रूर यूज़ कर सकते हैं, लेकिन उससे पहले एक ग्रैंड लीग लगा दीजिएगा। इस टीम को भी अभी क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं और तीसरी और आखिरी टीम मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ।
तीसरी और आखिरी टीम में मैंने, जैसे कि आपको याद है, एक बार तीन ऑल चार ऑलराउंडर, एक बार चार गेंदबाज ले चुका हूँ। तो यहाँ पे मैं चार, माफ़ कीजिएगा, दो कीपर के साथ जा रहा हूँ, एस पॉल और ए तालुकादार, दोनों को मैं इस टीम में रखूँगा। दोनों का परफॉर्मेंस अगर अच्छा रहता है तो हमें काफ़ी फ़ायदा हो सकता है, तो इसीलिए मैंने इस तरह से किया है। बैटिंग की बात करें तो यहाँ पे पी दास, डी शाह और डब्लू अहमद को इस बार मैंने लिया है दोस्तों। सरप्राइजिंग प्लेयर है, परफॉर्मेंस अच्छा करेंगे तो काफ़ी फ़ायदेमंद साबित होगा। अगर बात करते हैं ऑलराउंडर की तो वही तीन ऑलराउंडर मैं ले रहा हूँ, आर अहमद, के दास और आर छेत्री। हाँ, इनमें से अगर आपको किसी एक को चेंज करना चाहिए तो कर सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है थोड़ा रिस्की साबित होगा, तो इसीलिए मैं यहाँ पे उन्हीं तीनों को, तीन को रख रहा हूँ। गेंदबाजी की बात करें तो गेंदबाजी में देख सकते हैं पी राय, ए दास और यहाँ पे फिर से एक चेंज किया है मैंने, एच ज्योति डेका, इनको मैंने इस टीम में लिया है। अभी तक दोनों टीमों में मैं हम इनको नहीं ले पाए थे, तो इनको भी कहीं ना कहीं लेना ज़रूरी था, तो ज़रूर मैं इस टीम में उनको शामिल कर रहा हूँ। कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं और देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन कैसे बना सकते हैं। तो मैंने इस टीम का कैप्टन फिर से देख सकते हैं, पी दास को पिछले टीम का वाइस कैप्टन बनाया था, इस बार मैं उनको कैप्टन बना रहा हूँ और आर अहमद को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। जी हाँ दोस्तों, दोनों के दोनों बढ़िया है, ज़रूर आप इन दोनों के साथ जा सकते हैं एज ए कैप्टन और वाइस कैप्टन, इन पर भरोसा कर सकते हैं। टीम प्रीव्यू करते हैं, जैसे कि आप देख पा रहे हैं काफ़ी संतुलित टीम लग रही है अगर देखा जाए तो। दो कीपर है मेरे पास, दोनों ने बेस्ट परफॉर्मेंस किया है, एस पॉल और ए तालुकादार। तीन अच्छे खासे बल्लेबाज है, पी दास, डी शाह और डब्लू अहमद। हाँ, डब्लू अहमद एक थोड़ा रिस्की प्लेयर कहूँगा मैं, लेकिन ये आपके ट्रम्प कार्ड भी अगर साबित हो सकते हैं, क्योंकि काफ़ी कम लोगों ने इनको लिया है और अगर ये अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं तो आपको सबसे ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है, क्योंकि करीब करीब मेरे ख्याल से पाँच परसेंट ही लोगों ने लिया है। तो अगर इनका परफॉर्मेंस अच्छा रहता है तो आपको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है और ये आपको ग्रैंड लीग भी जिता सकते हैं। अगर बात करते हैं ऑलराउंडर की तो वही तीन ऑलराउंडर है, यहाँ पे चेंज मैंने नहीं किया है, आर छेत्री, के दास और आर अहमद। इसके अलावा मैं किसी ऑलराउंडर के साथ नहीं जा सकता, क्योंकि इन तीनों को में से किसी को ड्रॉप करना थोड़ा रिस्की साबित हो सकता है। अगर बात करें तो गेंदबाजी में मैं फिर से एक चेंज कर रहा हूँ, ए दास है मेरे पास, पी राय भी है, लेकिन एच ज्योति डेका को अभी तक एक भी टीम में नहीं ले पाया था, तो यहाँ पे मैं उनको ज़रूर ले रहा हूँ। तो कुल मिला के ये टीम काफ़ी अच्छी और संतुलित बन चुकी है और देख सकते हैं मैं आपको हाईलाइट करके दिखा रहा हूँ, क्रेडिट भी हमारी ख़त्म हो चुकी है, यानी वाकई हमारी टीम बेस्ट बनी है, जिससे आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं या फिर अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं। तो इसीलिए ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा से ज़्यादा इस टीम को यूज़ कीजिएगा। मैं तो कहूँगा ग्रैंड लीग के लिए ही यूज़ कीजिएगा, उसके बाद अगर आपको स्मॉल लीग लगानी है तो ज़रूर लगा सकते हैं।
तो इसीलिए इस टीम को ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा। कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करें तो काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस रहा है पी दास का और आर अहमद का, दोनों की दोनों बेस्ट है। एक अच्छे खासे बैट्समैन है, स्ट्राइक रेट अच्छा रख सकते हैं, तो एक ऑलराउंडर अच्छे बैटिंग और बॉलिंग दोनों में काम आ सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा आपको पॉइंट दे सकते हैं। तो इसीलिए इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाते हैं तो काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। तो कुल मिला के हमारी तीसरी टीम भी काफ़ी अच्छी बन चुकी है। इस टीम को भी अभी क्लोज करते हैं, सेव कर लेते हैं। और आखिर में यही कहूँगा दोस्तों, इन तीनों टीमों में अगर आपको लगता है कुछ चेंजेस करने चाहिए तो आप चेंजेस कर सकते हैं। साथ ही साथ कैप्टन और वाइस कैप्टन अगर आपको लगता है सही नहीं है तो वो भी आप चेंज कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा चेंजेस मत कीजिएगा, एक दो चेंज करेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो काफ़ी अच्छी हमारी टीम बन चुकी है। I hope आपको ये तीनों टीमें और मेरा वीडियो ज़रूर पसंद आएगा। अगर पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलिए। साथ ही साथ अपने टेलीग्राम की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ दोस्तों, वहाँ पे जाके उसे ज्वाइन ज़रूर कर लीजिए ताकि इस मैच के बारे में कुछ भी अपडेट रहते हैं या फिर कुछ भी चेंजेस रहते हैं लाइनअप्स आउट होने के बाद, तो उसके बारे में मैं आपको बता सकूँ कि किसको ड्रॉप किया गया और उनकी जगह पे आप किसको ले सकते हैं। तो इसीलिए टेलीग्राम को ज्वाइन करना थोड़ा ज़रूरी साबित होता है। तो I hope आज के वीडियो आपको काफ़ी पसंद आएगा। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद, गुड बाय।